हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही यूनिक सा वीडियो लेके आई हूँ। आज का वीडियो बहुत सारे लोगों को बहुत काम आने वाला है। जैसा कि आप देख सकते हैं, आज मेरे सामने ये हमारे घर में बहुत ही अच्छी सी बेल उगी हुई है, ये है। तो इस बेल का नाम है Giloy और इसके बारे में बहुत सारे लोगों को पता होगा और बहुत सारे लोग नहीं भी जानते होंगे। ये Immunity बूस्ट करने के लिए बहुत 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 ज़्यादा अच्छी है। इसके काढ़े डेंगू में और तरह तरह के बुखारों में बहुत ज़्यादा अच्छे रहते हैं, बहुत हेल्प करते हैं Immunity को बूस्ट करने में। और आज मैं आपको इसका सर्दी जुकाम से बचाने वाला काढ़ा बताऊंगी, जो कि आप बहुत ज़्यादा यूज़ कर सकते हो। अभी स्पेशली जब आपका मौसम बदल रहा है, बार-बार बारिशों का टाइम चल रहा है, तो ये बेल हमारे घर में इस तरीके से उगी हुई है। मेरे फादर इन लॉ ने लगाई थी काफ़ी साल पहले और ये बहुत बड़ी हो गई है अभी। तो इसकी जो है पत्तों का काढ़ा मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, लेकिन इसकी जो ये डंठल होती है इस तरीके से मोटी, इसका काढ़ा स्पेशली बहुत ज़्यादा फ़ायदे वाला होता है। तो ये आज मैं डंठल का काढ़ा बनाने वाली हूँ। आप देख सकते हो ये किस तरीके से इसने पूरी बालकनी को हमारे जो है कैप्चर कर लिया है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा है, बहुत सारे अलग-अलग तरीके के डिजीज़ेस में, हल्की फुल्की बीमारियों में काम आता है और आपको मौसम के बदलाव से हुई बुखार, सर्दी, जुकाम से तो डेफिनेटली हेल्प करेगा। तो आज मेरी फ्रेंड भी घर पे आई हुई है, तो उसने कहा कि चल यार आज मेरे को सर्दी हो रही है, बना के दे। तो मैंने सोचा शूट भी कर लेते हैं, उसको भी बना के पिलाते हैं और आपको भी बता देते हैं। तो इसको बच्चे से लेके बड़ा सब ले सकते हैं। गिलोय का काढ़ा है, बिल्कुल भी नुकसान नहीं करता। आप इसके बारे में गूगल करके बहुत सारी जानकारी ले सकते हैं। ये वीडियो तो इतना लंबा नहीं होगा, लेकिन इसके बारे में जानकारी बहुत ज़्यादा है, तो आप ज़रूर, मैं रेकमेंड करूँगी कि आप एक बार ज़रूर जाके देखिएगा। इसके मल्टीपल बेनिफिट्स हैं। बाबा रामदेव और, और भी बहुत सारे आयुर्वेदाचार्य जो हैं उन्होंने भी बहुत कुछ बताया है इसके बारे में, तो आप एक बार ज़रूर देखिएगा। और ये देखिए मैं इसके पत्ते हटा दूँगी और मैंने ना ये जो उसकी फ़्रेश वाली डंडी है ना वो इस्तेमाल की है। आप चाहें तो मोटी वाली डंडी का भी बना सकते हैं, लेकिन मैं फ़्रेश का बना रही हूँ क्योंकि इसे काटना और प्रिपेयर करना आसान रहता है। मोटी वाली डंडी जो है उसको थोड़ा सा प्रिपेयर करने में दिक्कत होती है। तो यहाँ पे ये इस तरीके की हरी हरी जो डंडी है ना वो हम ले रहे हैं। मोटी डंडी का भी बनाते हैं लोग, लेकिन उसको प्रिपेयर करने के लिए उसको छिलका छीलना पड़ता है और ऊपर से कवरिंग हटानी पड़ती है, तो वो सब मेहनत मैं नहीं करना चाहती। रिज़ल्ट सेम ही है। तो यहाँ पे मैं जो बारीक वाली डंडी थी इसको मैंने ले लिया है और इसको अच्छे से धो के साफ़ कर लेंगे। और ये कम से कम 20 ग्राम के करीब समझ लीजिए मैंने यहाँ पे डंडी ली है, 20 से 30 ग्राम के करीब ली है।
और काफ़ी ये सॉफ्ट है, उस बड़ी वाली से तो काफ़ी सॉफ्ट है, वो उसको काटने में जान निकल जाती है। तो ये जो है ये हम काट लेंगे छोटे छोटे पीसेस में। इसको पीसना नहीं है, छोटे छोटे पीसेस में काटना है। और ये Giloy है ना, एक बार आप उगा लोगे तो आपको सालों तक काम आएगा। कहीं पे भी आसानी से उग जाता है, बिल्कुल भी इसमें परेशानी नहीं होती। इस तरीके के काले पार्ट जो डंडी में है ना, वो हम नहीं लेंगे। काले पार्ट्स को हटा दीजिए, अच्छे से साफ़ सुथरे पार्ट्स को लीजिएगा। और मैं बता रही थी ये बहुत ही आसानी से उग जाता है, इसको ज़्यादा केयर की भी ज़रूरत नहीं है और बहुत ही आसान है इसको उगाना। और आपके आसपास भी होगा कहीं उगा हुआ तो आप एक बार सर्च कीजिएगा, ज़रूर मिल जाएगा आपको आसानी से। ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है तो बहुत आसानी से उग जाता है ये। इसके बाद मैंने अदरक ली है। अभी सीजनल जो चेंज हो रहा है उसमें अदरक को यूज़ करना तो एक मस्ट चीज़ है, क्योंकि अदरक जो है ना सूखने के बाद भी बहुत फ़ायदा करती है। मतलब लाइक अगर आप इसको सुखा के इसका पाउडर बना के यूज़ करोगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है, लेकिन वो काफ़ी गर्म होती है। फ्रेश यूज़ करेंगे तो इतनी गर्म नहीं होती है, तासीर मैं बता रही हूँ, तासीर में गर्म हो जाती है। लेकिन अगर आप फ्रेश अदरक का यूज़ करोगे तो ये इतनी ज़्यादा गर्म नहीं होती है, लेकिन ये गले की खराश, बलगम, सर दर्द, हल्के फुल्के बुखार, इसके लिए बहुत अच्छी है। तो आज जो मैं काढ़ा बना रही हूँ ना, इसके अंदर हम अदरक का भी इस्तेमाल करेंगे साथ में। ये फ्लेवर भी देगी काढ़े को, क्योंकि Giloy थोड़ा सा कड़वा होता है, लेकिन अदरक कड़वी नहीं होती है। तो यहाँ पे ये काढ़ा बनाने के लिए मैंने पैन में डेढ़ से दो ग्लास के करीब पानी लिया है और इसके अंदर हम ये Giloy हमारा और कटा हुआ और अदरक डाल देंगे। अदरक का मैंने डेढ़ इंच का टुकड़ा लिया है और 20 से 30 ग्राम के करीब हमने Giloy ली है और दो ग्लास के करीब पानी डाल दिया है और इसको हमको बॉईल करना है। तो बॉईल करने के लिए आप खुला भी बॉईल कर सकते हो, लेकिन मैं ढक के बॉईल करना प्रेफर करती हूँ। इसमें ऊपर है ना हल्का सा झाग आएगा, जब तक झाग थोड़ा सेपरेट नहीं हो जाता ना, आ, मतलब ख़त्म नहीं हो जाता, तब तक हमें बॉईल करना है। इसमें कम से कम पाँच से सात मिनट लगेंगे। इसमें दो लौंग भी मैं डाल रही हूँ और चार से पाँच काली मिर्च डालूँगी। इससे जो है ये काढ़े में ना हल्का सा फ्लेवर भी आएगा और ये ना गले के लिए और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो आपको सर दर्द हो रहा है सर्दी से, हल्का फुल्का जुकाम है, हल्का फुल्का बुखार है, तो ये बिल्कुल एकदम से उसको ख़त्म कर देगा और बढ़ने नहीं देगा बीमारी को। और ये देखिए, ये कम से कम पाँच से सात मिनट मैंने बॉईल कर लिया है। झाग भी नहीं है ऊपर, बिल्कुल ही बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हमारा लिक्विड है, मतलब हल्का सा गोल्डिश कलर वाला लिक्विड है। अब ये है ना कड़वा होगा, मैं सीरियसली बताऊँ, Giloy कड़वा ही होता है, एक तीतरे से टेस्ट वाला होता है। लेकिन अगर आप इसको पी सकते हो तो आप एज it is लीजिए, लेकिन अगर आपको इसको पीने में दिक्कत हो रही है तो आप इसमें थोड़ा सा शहद या फिर नींबू का रस भी डाल सकते हो, ताकि ये थोड़ा सा आप पी सकें। बाकी इसको गर्म पीजिए, ठंडा पीजिए, दोनों ही कंडीशन में ये जो है आपको फ़ायदा देगा। गर्म में ज़्यादा फ़ायदा देगा, लेकिन अगर आप रूम टेम्परेचर पे इसको पी रहे हो तो भी ये फ़ायदा तो देगा, लेकिन इतना ज़्यादा एकदम गले में हिट नहीं करेगा। तो आप दोनों तरीके से पी सकते हो। तो इसको मैंने छान लिया है और इंस्टेंटली ही आपको इसको यूज़ करना है, रखना बिल्कुल भी नहीं है। और इसको पीने के साथ आप कुछ परहेज भी कीजिए, ठंडा वगैरह मत खाइए या फिर बारिश वगैरह में मत जाइए, तो वो ज़्यादा बेनिफिट करेगा। और साथ ही साथ आधा घंटा पहले और एक घंटा बाद आपको कुछ नहीं खाना है, तो ध्यान रखिएगा। और दिन में एक बार आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेमेडी। वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।